दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, गया मुंगेर समेत बिहार के सात जिलों में मलेरिया के 80 फीसदी मामले मिले, अलर्ट मोड में स्वास्थ्य विभाग। जी हां, बिहार के सात जिलों में मलेरिया के 80 फीसदी मामले पाए गए हैं। स्वास्थ्य विभाग द्वारा मलेरिया की रोकथाम को लेकर दवाओं का छिड़काव कराया जा रहा है। स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि बरसात के मौसम में मच्छरों से फैलने वाले रोगों की आशंका को देखते हुए स्वास्थ्य विभाग द्वारा इसकी रोकथाम को लेकर आवश्यक तैयारी की गई है। मलेरिया प्रभावित जिलों की पहचान लगातार तीन साल के केस लोड के मुताबिक की जाती है। इस लिहाज से राज्य के सात जिलों में मलेरिया के 80 फीसदी मामले सामने आए हैं। इसमें गया, कैमूर, मुंगेर, औरंगाबाद, नवादा, रोहतास एवं जमुई शामिल है। साथ ही स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि मलेरिया के बेहतर रोकथाम एवं इलाज के लिए जरूरी है कि लक्षण वाले मरीजों को सही समय पर मलेरिया की जांच हो सके। इसके लिए आशा कार्यकर्ताओं को भी प्रोत्साहित किया जा रहा है। बड़ी खबर, आंधी आए या तूफान, बिहार के ग्रामीण इलाकों की बत्ती नहीं होगी गुल, एक फीडर बंद होने पर दूसरे से मिलती रहेगी बिजली। जी हां, बिहार के ग्रामीण इलाकों में निर्बाध बिजली मुहैया कराने के लिए कंपनी ने विशेष कार्य योजना बनाई है। आंधी तूफान या किसी भी तरह की कृत्रिम या प्राकृतिक आपदा आने पर ग्रामीण इलाकों को बिजली मिलती रहे, इसके लिए आपस में तैतीस केवी के फीडरों को जोड़ा जाएगा। नई व्यवस्था में अगर एक फीडर किसी कारण से बंद हो जाएगा तो दूसरे से पावर सब स्टेशन को बिजली आपूर्ति शुरू हो जाएगी। योजना के कार्यान्वयन की मंजूरी मिल चुकी है और मौजूदा वित्तीय वर्ष में ही इस पर काम शुरू हो जाएगा। बड़ी खबर, अब अधिकारी ऑनलाइन सुनेंगे आपकी परेशानी। बिहार पुलिस ने तैयार की नई वेबसाइट, इन नौ शिकायतों का मिलेगा समाधान। जहां बिहार पुलिस अपने काम को पारदर्शी बनाने के साथ आम लोगों के लिए तकनीकी तौर पर अधिक सुलभ होने जा रही है। आपराधिक वारदातों में की गई कार्रवाई की जानकारी देने से लेकर आम लोग अपनी शिकायतें भी सीधे वेबसाइट के माध्यम से पुलिस अधिकारियों तक पहुंच पाएंगे। वेबसाइट का नया लेआउट सामने आ चुका है और जल्द ही बाकी सुविधाएं भी लोगों के लिए मुहैया हो जाएगी। वेबसाइट के जरिए थानों में दर्ज कांड की जांच में देरी से लेकर नक्सल गतिविधि, हत्या, दुष्कर्म समेत अन्य आपराधिक घटनाओं में की गई कार्रवाई का भी पता चल जाएगा। दरअसल बिहार पुलिस ने नए लेआउट के साथ अपनी नई वेबसाइट को लॉन्च कर दिया है। इसमें आम लोगों की तरफ से आने वाली शिकायतों को मुख्य रूप से नौ कॉलम में बांटा गया है। नई वेबसाइट में आम लोगों से मिलने वाली शिकायतों को नौ भाग में बांटा गया है। कम्युनल पुलिस के खिलाफ शिकायत, मद्य निषेध से जुड़े मामले, मिसेलेनियस क्राइम, नक्सल, किसी पर हमला, संपत्ति को लेकर अपराध, ट्रैफिक संबंधित अपराध और महिला मामलों से जुड़े अपराध को लेकर शिकायतें की जा सकती है। पुलिस के खिलाफ शिकायत के कॉलम को भी पांच भागों में बांटा गया है।
बड़ी खबर, बिहार में पंचायत चुनाव वोटिंग के अगले दिन ही आ जाएगा रिजल्ट। जी हाँ, पंचायत चुनाव 2021 की तैयारियों के लिए चुनाव आयोग की ओर से लगातार नए नए निर्देश जारी किए जा रहे हैं। इसके तहत अब जिले में मतदान के अगले दिन ही मतों की गिनती शुरू करने का निर्देश दिया गया है। यही नहीं, चुनाव के दौरान गायब रहने वाले चुनाव अधिकारी और कर्मचारी पर पंचायती राज अधिनियम के तहत एफआईआर दर्ज कराने की भी चेतावनी दी गई है। बड़ी खबर, ललन सिंह बने जेडीयू के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष। राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में लगी मुहर, अध्यक्ष पद से आरसीपी ने दिया इस्तीफा। जहां लोकसभा में जदयू संसदीय दल के नेता व मुंगेर के सांसद राजीव रंजन सिंह उर्फ ललन सिंह जदयू के नए राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाए गए हैं। 27 दिसंबर 2020 को नीतीश कुमार के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद छोड़ने के बाद इस पद को संभालने वाले केंद्रीय इस्पात मंत्री आरसीपी सिंह ने नई दिल्ली पार्टी के राष्ट्रीय मुख्यालय में शनिवार शाम हुई राष्ट्रीय कार्यकारिणी की बैठक में खुद ललन सिंह को राष्ट्रीय अध्यक्ष बनाने का प्रस्ताव रखा। नीतीश कुमार, वशिष्ठ नारायण सिंह, उपेंद्र कुशवाहा, केसी त्यागी समेत सभी वरिष्ठ नेताओं ने इस प्रस्ताव का समर्थन किया तथा जदयू की राष्ट्रीय कार्यकारिणी ने सर्वसम्मति से इस प्रस्ताव पर मुहर लगा दी। बड़ी खबर, बिहार में मौसम विभाग का अलर्ट, चार जिलों में तेज हवा के साथ बारिश और वज्रपात की चेतावनी। जी हां, बिहार में मौसम का मिजाज बदला हुआ है, कई जिलों में लगातार बारिश हो रही है। मौसम विभाग में वज्रपात को लेकर अब नया अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग की ओर से बिहार के हर एक जिले में अलर्ट जारी किया गया है। इसके अलावा चार जिलों के लिए भी अलर्ट जारी किया गया है। इन चार जिलों में तेज हवा के साथ बारिश और वज्रपात की चेतावनी दी गई है। पश्चिम चंपारण, सीतामढ़ी, शिवहर और मधुबनी जिले के कुछ भागों में अगले 24 घंटे में हल्के से मध्यम दर्जे की मेघ गर्जन के साथ बारिश होने की संभावना है। इन जिलों के कुछ स्थानों पर तेज हवा जिसकी गति 30 से 40 किलोमीटर पर आवर या ज्यादा हो सकती है। इस दौरान वज्रपात की भी संभावना जताई जा रही है। इस दौरान लोगों को घर से बाहर नहीं निकलने को कहा गया है। मौसम विभाग ने राज्य के सभी लोगों से यह आग्रह किया है कि इसे लेकर वे सतर्क रहे और सावधान रहे। यदि खुले में है तो जल्द से जल्द किसी पक्के मकान की शरण ले, ऊंचे पेड़ और बिजली के खंभों से दूर रहे। बिहार में आयुष्मान कार्ड होने के बाद भी भटकते रहते हैं लोग, शिकायत के मामले में पांचवें नंबर पर पहुंचा बिहार। जी हां, केंद्र सरकार ने लोगों को राहत देने के लिए आयुष्मान कार्ड जारी किया है, लेकिन व्यवस्था इतनी लचर है कि लोगों के पास आयुष्मान कार्ड रहते हुए भी वे अपना कैशलेस इलाज नहीं करवा पा रहे हैं। इस तरह की शिकायतें आम हो गई है और यह बात केंद्र सरकार की ओर से जारी रिपोर्ट से भी उजागर हो गई है। शिकायत के मामले में बिहार पूरे देश में पांचवें स्थान पर है। सत्ताईस जुलाई दो हजार इक्कीस तक देश भर से इक्कीस सौ सात शिकायतें मिली है, जिसमें दो सौ चौदह शिकायतें बिहार से की गई है। रिपोर्ट के अनुसार आयुष्मान कार्ड रहने के बाद भी प्राइवेट अस्पताल मरीजों का इलाज नहीं करते हैं। खास बात है कि इलाज नहीं कराने वाले में सरकारी अस्पताल भी शामिल है। इस बाबत बिहार से दो सौ चौदह शिकायतें केंद्र के पास गई है। इन दो सौ चौदह शिकायतों में से एक सौ सत्तर प्राइवेट अस्पतालों के खिलाफ शिकायतें की गई है, जबकि शेष सरकारी अस्पतालों की है। देश भर में इलाज से इनकार के मामले में बिहार पांचवें स्थान पर है।
बड़ी खबर, बिहार में अब मोबाइल पर एक क्लिक से सुलझ जाएंगे जमीन से जुड़े मामले, इस वेबसाइट का करें इस्तेमाल। जी हां, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग ने ऑनलाइन म्यूटेशन के लिए बने अपनी वेबसाइट को सुधार के बाद रिलॉन्च किया है। शनिवार को इसके लिए आयोजित समारोह में विभागीय मंत्री राम सूरत राय ने कहा कि सॉफ्टवेयर में सुधार के बाद अब आम लोग आसानी से विभाग की ऑनलाइन सेवाएं ले सकेंगे। म्यूटेशन के अलावा इससे जुड़े हर तरह के विवाद का निपटारा जल्द ही ऑनलाइन पद्धति से होगा। इससे पहले शिकायत मिल रही थी कि लोगों को अपनी जमाबंदी देखने में परेशानी हो रही है। अब website Bihar Bhumi dot Bihar dot government dot in से समस्याओं का निपटारा हो जाएगा। बड़ी खबर, बिहार में बढ़ने लगे हैं कोरोना के मामले, सत्ताईस जिलों में संक्रमितों की संख्या हुई बहत्तर। जी हां, राज्य में गुरुवार की तुलना में शुक्रवार को कोरोना मरीजों की संख्या में इजाफा दर्ज किया गया है। शुक्रवार को कुल सत्ताईस जिलों में बहत्तर नए संक्रमित पाए गए तो गुरुवार को पच्चीस जिलों में बयालीस कोरोना संक्रमित पाए गए थे। इधर राज्य में सर्वाधिक ग्यारह नए संक्रमित बेगूसराय जिले में पाए गए। राज्य में कुल एक लाख बावन हजार एक सौ उनहत्तर सैंपल की जाँच की गई। अब राज्य का संक्रमण दर जीरो दशमलव जीरो प्रतिशत व रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव इकसठ प्रतिशत हो गई है। पटना शहरी क्षेत्र में शुक्रवार शाम तक करीब अठासी प्रतिशत वैक्सीनेशन हो चुका है। जिला प्रशासन के द्वारा इकतीस जुलाई तक शहरी क्षेत्र में सौ प्रतिशत वैक्सीनेशन का लक्ष्य रखा गया था। इसको पाने के लिए प्रशासन ने पूरी ताकत झोंक दी थी। बिहार सरकार को पटना हाईकोर्ट का आदेश, तीसरी लहर के पहले ज्यादा से ज्यादा लोगों को लग जाए टीका। जी हां, पटना हाईकोर्ट ने कोरोना महामारी से जुड़े मामलों पर सुनवाई की। मुख्य न्यायाधीश न्यायमूर्ति संजय करोल तथा न्यायमूर्ति एस कुमार की खंडपीठ ने सुनवाई के दौरान राज्य सरकार को एक एक कर जिला के सभी सरकारी अस्पतालों में उपलब्ध सुविधाओं का ब्यौरा पेश करने का आदेश दिया। कोर्ट ने सरकार को जिला अस्पताल, अनुमंडल अस्पताल, रेफरल अस्पताल, प्राथमिक स्वास्थ्य केंद्र तथा एपीएचसी स्तर के सभी सरकारी अस्पतालों में तैनात डॉक्टर, नर्स, पारा मेडिकल स्टाफ की संख्या, सुविधाएं और संसाधनों की पूरी जानकारी देने का आदेश दिया। कोर्ट ने इसकी शुरुआत बक्सर जिला से करने को कहा है। वहीं राज्य सरकार की ओर से कोर्ट को बताया गया कि कोरोना की संभावित तीसरी लहर को देखते हुए राज्य सरकार सभी जरूरी कदम उठा रही है। शहरी क्षेत्र में करीब अस्सी प्रतिशत लोगों को वैक्सीन दी गई है, जबकि ग्रामीण क्षेत्रों में यह कम है। ग्रामीण क्षेत्र में मोबाइल वैन से लोगों को टीका देने का काम किया जा रहा है। उनका कहना था कि छह माह में छह करोड़ लोगों को टीका देने की योजना है। दूसरी तरफ कोर्ट ने आदेश दिया है कि अगर कोरोना की तीसरी लहर आ गई तो टीकाकरण का काम रुक जाएगा। तीसरी लहर आने के पहले ज्यादा से ज्यादा लोगों को टीका देने पर जोर दिया जाना चाहिए। साथ ही कोर्ट ने कहा कि केंद्र सरकार वैक्सीन का कोटा थोड़ा बढ़ा दे तो ज्यादा से ज्यादा लोग वैक्सीन ले सकेंगे। मामले पर अगली सुनवाई 9 अगस्त को होगी। बड़ी खबर, बिहार में अब अनलॉक पाँच की तैयारी में सरकार, तीन अगस्त के बाद सीएमजी की बैठक में होगा फैसला। जी हां, कोरोना की दूसरी लहर के बीच राज्य सरकार ने पहले लॉकडाउन किया और उसके बाद धीरे धीरे अनलॉक की प्रक्रिया शुरू हुई। बिहार में अभी भी अनलॉक चार लागू है। कई क्षेत्रों में सरकार की तरफ से बंदिशें जारी है, लेकिन अब नीतीश सरकार ने अनलॉक पाँच के लिए कवायद शुरू कर दी है। अनलॉक चार की समय सीमा छह अगस्त को खत्म हो रही है। इसके बाद छूट का दायरा कैसे बढ़ाया जाए, इसके लिए सरकार ने फीडबैक लेना शुरू कर दिया है। बिहार के मुख्य सचिव त्रिपुरारी शरण ने सभी जिलों के डीएम के साथ इस मामले पर बातचीत की। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के ज़रिए शुक्रवार को मुख्य सचिव ने अनलॉक पाँच पर फीडबैक लिया। जिला स्तर पर मौजूदा स्थिति को समझने के साथ साथ मुख्य सचिव से अनलॉक पाँच के दौरान दुकानों के खोलने का समय और बढ़ाए जाने के साथ साथ धार्मिक स्थलों और शॉपिंग मॉल खोले जाने को लेकर भी सभी से राय शुमारी की गई। पटना में बसों की हड़ताल, मीठापुर स्टैंड को बंद किए जाने का विरोध, नए टर्मिनल पर जाने को तैयार नहीं। जी हां, बिहार की राजधानी पटना में मीठापुर के अंतर्राज्यीय बस अड्डे को अब पूरी तरह बंद करने की कवायद तेज हो गई है। इस बस पड़ाव को 15 जुलाई से ही बंद किए जाने का दावा प्रशासन ने किया था, लेकिन ऐसा नहीं हो सका। अब प्रशासन की ओर से सक्रियता दिखाए जाने के बाद बस मालिक इसके विरोध में उतर गए हैं। बरैया में बनाए गए अंतर्राज्यीय बस अड्डे से बसों के परिचालन का बस मालिकों ने विरोध किया है। शनिवार को प्रशासन ने सभी बसों को ज़ीरो माइल के पास रामचक बरैया में बने नए बस पड़ाव से खोलने का निर्देश दिया तो वे हड़ताल पर उतारू हो गए। बस मालिकों ने जहां के तहां बसें खड़ी करनी शुरू कर दी है। बस मालिकों का कहना है कि प्रशासन जल्दबाजी कर रहा है। नए बस स्टैंड में निर्माण कार्य पूरा कराने के साथ ही यहाँ सीसीटीवी कैमरा सुरक्षा के लिए पुलिस पोस्ट, यात्रियों को बैठने के लिए शेड के साथ ही कैंटीन की व्यवस्था करनी होगी। मुख्य सड़क को चौड़ा कर बस स्टैंड तक अलग से व्यवस्था करनी होगी ताकि सड़क पर जाम न लगे। बिहार में हाई स्कूल शिक्षक नियोजन को 18 अगस्त से 17 सितंबर तक लिए जाएंगे आवेदन। जी हां, शिक्षा विभाग ने छठे चरण के माध्यमिक और उच्च माध्यमिक स्कूलों में तैंतीस हजार से अधिक शिक्षकों की चल रही वर्तमान नियोजन प्रक्रिया पुनर्निर्धारित की है। इस संबंध में शिक्षा विभाग ने इसका नया शेड्यूल जारी किया है। इसके अनुसार 18 अगस्त से 17 सितंबर तक आवेदन लिए जाएंगे। हालांकि जिन अभ्यर्थियों ने पहले आवेदन किया है उन्हें फिर से आवेदन करने की आवश्यकता नहीं होगी। बड़ी खबर, आज से बिहार झारखंड के इन छह जोड़ी पैसेंजर ट्रेनों का परिचालन फिर से होगा शुरू। जी हां, आज यानी एक अगस्त से रेलवे बिहार झारखंड के यात्रियों के लिए कई ट्रेनें वापस से शुरू कर रहा है। दरअसल पूर्व मध्य रेलवे ने छह जोड़ी ट्रेनों के परिचालन को फिर से शुरू करने का फैसला किया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जिन ट्रेनों का परिचालन एक अगस्त से शुरू होने जा रहा है उनमें ट्रेन संख्या zero double three two three और ट्रेन संख्या zero double three two four Dhanbad passenger special train, वहीं दूसरी ओर Barwadih Dehri on Sone passenger special train, इसमें ट्रेन संख्या zero double three double one और zero double three one two शामिल है। इसके अलावा गोमो चौपन पैसेंजर स्पेशल ट्रेन जिसमें ट्रेन संख्या zero double three four three और ट्रेन संख्या zero double three double four, Gaya Jamalpur passenger special train जिसमें ट्रेन संख्या zero three six one six और ट्रेन संख्या zero three six one five. इसके अलावा गया किऊल पैसेंजर ट्रेन जिसमें ट्रेन संख्या zero three six two eight और ट्रेन संख्या zero three six two seven शामिल है। साथ ही Patna Sasaram passenger special train जिसमें ट्रेन संख्या zero three six double one और ट्रेन संख्या zero three six one two शामिल है।
और अंत की बड़ी खबर, पटना में झुग्गी झोपड़ी में रहने वाले लोगों के लिए बनेगी बहुमंजिली इमारत। जी हां, बिहार के उप मुख्यमंत्री सह नगर विकास एवं आवास मंत्री तारकिशोर प्रसाद ने कहा कि सुशासन के कार्यक्रम 2020-25 के तहत आत्मनिर्भर बिहार के साथ निश्चय टू के तहत शहरी गरीबों को बहुमंजिला भवन बनाकर पक्का मकान दिलाने की योजना है। उन्होंने कहा कि इस योजना के तहत पटना नगर निगम क्षेत्र में सार्वजनिक भूमि पर स्थित स्लम बस्तियों में रह रहे शहरी आवासीय परिवार को भी आवास उपलब्ध कराया जाएगा। उप मुख्यमंत्री ने यह बात विधानसभा में दीघा विधायक संजीव चौरसिया के गैर सरकारी संकल्प के जवाब में कही। आज के लिए आपका सवाल बताए कि अनलॉक पाँच के तहत बिहार में कौन कौन सी छूट मिलनी चाहिए, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट करके जरूर बताएं।